Hi guys, you are watching my channel Ahsan pets. अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं एहसन ज़फ़र कराची पाकिस्तान से। तो हाय गाइस, कैसे हो आप लोग? जैसा कि आप जानते हो, कॉकटेल मेरी पहली मोहब्बत। कोई भी कारोबार हो या किसी भी चीज़ की मार्केट हो, चाहे बर्ड्स की हो या किसी और चीज़ की हो, हर मार्केट का एक सीज़न होता है। कभी उसके रेट ऊपर जाते हैं, कभी नीचे जाते हैं, कभी मार्केट चढ़ी हुई होती है जिसको कहते हैं कि हम महंगी हुई हुई है मार्केट, कभी मार्केट गिरी हुई होती है यानी कि रेट कम हुए हैं। अभी इस वक्त मैं आपको मार्केट की सूरत हाल से जो है वो आगाह करता हूँ कि मार्केट बहुत अच्छी चल रही है अभी इस वक्त, और बहुत ज़्यादा आप जिसको कह लें आम अल्फाज में कि मार्केट बहुत ज़्यादा उठी हुई है। और पहली बार ऐसा हो रहा है कि जो मेरा अपना पॉइंट ऑफ व्यू है, क्योंकि मैं ख़ुद भी लालू खेत मार्केट जो है बहुत कम आना जाना होता है, लेकिन मुझे व्यूज़ मिल जाते हैं वहाँ जाके, मुझे पता चल जाता है, मुझे ओपिनियन मिल जाती है मेरी। अभी लास्ट टाइम मैं मार्केट नहीं जा सका, बट वहाँ से मेरा एक दोस्त आया था, उससे मैंने बातचीत की। तो अभी देखने में तो यही आ रहा है कि मार्केट इतनी ज़्यादा उठी हुई है। पिछले दो इतवार से यही देखने में आ रहा है कि रश इतना ज़्यादा है कि पैर रखने की जगह नहीं है। जितना रश होता है ज़ाहिर है माल भी उतना ही होता है। और पहली बार ऐसा हो रहा है कि ख़रीदने वाले तो बहुत हैं ही मार्केट में, इतना रश है, लेकिन साथ ही साथ बेचने वाले भी बहुत ज़्यादा हैं, यानी कि दोनों का रेशो बराबर का चल रहा है और बड़े टक्कर का चल रहा है। यानी कि अगर आपको मार्केट में बर्ड बेचना है तो भी आप बआसानी जाके बेच सकते हैं, अगर ख़रीदना है तो आराम से आपके पास बहुत वैरायटी होगी, आप चूज़ करके आराम से कोई भी बर्ड ले सकते हैं। तो मार्केट जो है ना बड़ी ज़बरदस्त लगी हुई है और रेट इस वक्त बहुत हाई है। अब ये आपको अगर इस वक्त आप जाएंगे तो बर्ड आपको एक से एक मिलेगा, बट उसके रेट भी उसी हिसाब से होंगे। अच्छा, मार्केट उठी हुई है या गिरी हुई है या चढ़ी हुई है, ज़ाहिर सी बात है इसका अंदाज़ा जो होता है वहाँ बैठे बैठने वाले जाल वालों के रेट से होता है। तो जाल वालों के रेट आप नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। इस वीडियो के बाद आप जो नेक्स्ट वीडियो होगी वो जाल के रेट पर होगी, और उसी की बुनियादों पर मैं आपको बता रहा हूँ कि मार्केट बहुत ऊपर चढ़ी हुई है। जब आप जाल के रेट सुनेंगे तो आपको आइडिया होगा कि वाकई लव बर्ड में जो है थोड़ा बहुत फ्लक्चुएशन है, बट बजीज़ में और कॉकटेल्स में ये है कि क्रीम कॉकटेल वगैरह बहुत एक्सपेंसिव हो गए हैं। यानी कि पहली बात तो ये कि जाल वाले को बड़ी मुश्किल हो रही है क्रीम कॉकटेल परचेजिंग में, क्योंकि लोग जो है ना अब वो पता नहीं कोशिश कर रहे हैं कि वहीं खड़े होकर सेल आउट करें, जाल वाले को कम दे रहे हैं। तो जाल वाला बहुत अच्छे रेट पे उठा रहा है, यानी कि जाल वाले ने अपने पैसे बहुत बढ़ा दिए हैं हर बर्ड के, खाली कॉकटेल के नहीं और भी बर्ड्स के। तो एक अच्छी मार्केट लगी हुई है, सबके लिए अपॉर्चुनिटी है, जाल वालों को भी अच्छा कारोबार मिल रहा है और वहाँ पे जो बायर हैं और जो सेलर हैं सबको जो है ना बहुत अच्छा एक बहुत ज़बरदस्त किस्म का जो है ना मार्जिन मिल रहा है। तो यही यही वजह है कि अभी इस वक्त जो है ना पीक पर चढ़ा हुआ है सीज़न, यानी कि बेचने और ख़रीदने का जो सीज़न है, टाइम जो है वो पीक पर चढ़ा हुआ है। और फिर दूसरा ये कि रही सही जो कसर है वो सोशल मीडिया पूरी कर देता है, YouTube के चैनल पूरी कर देते हैं। देखें बर्ड को जितना ज़्यादा शो किया जाता है, अब ये देख रहे हैं सामने आप किस तरह शो किया जा रहा है, बर्ड को हाथ में दिखाया जा रहा है, इसको कहते हैं अपनी ब्रीड को शो ऑफ करना। और ये इट्स अ प्राउड, ये अच्छा होता है, आप आपकी खुशी होती है, आप ज़ाहिर करते हैं उस चीज़ को। लेकिन इसी शो करने करने में जो लोग वीडियोज़ देखते हैं वो फिर बहुत ज़्यादा जो है ना वो जाते हैं, बहुत जज्बात में आ जाते हैं बर्ड्स, उनको फिर शौक़ बढ़ जाता है उनका। और यही वजह है कि परिंदों का जो बढ़ता हुआ शौक़ है, इसकी सबसे बड़ी रीज़न ही सोशल मीडिया है। ये ख़ास करके YouTube है। YouTube पे बहुत तेज़ी से लोग जो है ना वीडियोस देखने के बाद परचेजिंग करते हैं। बहुत सारे लोगों को नई चीज़ें जानने को मिलती हैं जिनको नहीं पता। अब होमो होगोरोमो जो हैं, जिनको आप होगोरोमो कहते हैं, इन बजीज़ को बीच में लोगों ने रखना छोड़ दिया था, ठीक है। लोगों ने बोला यार अब इसका रेट नीचे आ रहा, फलाना हो रहा, ये हो रहा, वो हो रहा, लोगों ने रखना छोड़ दिया, ठीक है। फिर जब मैंने दोबारा वीडियोस बनाई हैं, अभी इसका क्रेडिट आप जिसको मर्ज़ी देना चाहें, लेकिन आपके दिल को ये बात पता है कि जो होगोरोमो का जो दोबारा जो मैंने ट्रेंड चलाया है वो वीडियोस लगा लगा के, क्योंकि मैं बजीज़ की जितनी भी वीडियोस लगाता हूँ वो ज़्यादातर तकरीबन मोर देन 50% टर्किश वीडियोस होती हैं या फिर डेनमार्क की होती हैं या फिर इंग्लिश होती हैं। उन वीडियोस से क्या हो रहा है कि उन वीडियो में क्वालिटी जो है बजीज़ की वो बहुत ज़्यादा हाई क्वालिटी है, जिसकी वजह से लोगों का रुझान दोबारा से बजीज़ की तरफ आ रहा है। अब देखें, पहले लोग होगोरोमो रखते थे, वर्किंग करते थे, करा करा के उन्होंने उन्होंने उनका शौक़ ख़त्म हो गया या प्राइसिंग का इशू आ रहा था, लोगों ने बोला ये अब मेरे ख्याल से शायद सस्ते हो जाएंगे तो इनको हम नहीं रखते, तो लोग कहीं और निकल गए, छोड़ दिया लोगों ने रखना। लेकिन अब जब लोग टर्किश वीडियोस देखते हैं या पेटल्स देखते हैं कि कितने बड़े पेटल्स हैं, अभी इस वीडियो में जो पेटल देख रहे हैं ना आप, ये तो बहुत पुरानी क्वालिटी है, ये तो वीडियो में लेट लगा रहा हूँ। अभी कुछ दिनों बाद, चार पाँच दिन बाद मैं कुछ वीडियोज़ लगाऊंगा या दो तीन दिन बाद मैं कुछ वीडियोज़ लगाऊंगा, उसमें आप पेटल्स की क्वालिटी चेक कीजिएगा कि टर्की में क्या हो रहा है, डेनमार्क में क्या हो रहा है। इतने बड़े बड़े पेटल हैं कि मैं आपको बता रही, पूरी एक उंगली के बराबर, यानी कि ऊपर सीधे खड़े पेटल जो होते हैं ना, जिनके होमोग्रोमो के जो हेलीकॉप्टर, ये जो इनके कलियां जो होती हैं, बहुत लंबी लंबी कलियां हैं उनकी। अब लोग क्या है कि उन उस चीज़ों को देख के ना अब उनको और शौक़ जाग रहा है चीज़ों का। अच्छा खैर, ये एक वीडियो ऐसी गलती से लव वर्ड की एडिट हो गई थी, तो आप लोग इसको इग्नोर मारिएगा, कोई मसला नहीं है। तो कभी कभार ये भी देख लिया करें अगर गलती से आ जाए। कभी कभार वीडियो शॉर्ट पड़ती है ना, तो वीडियो में टाइम पूरा करने के लिए फिर कोई क्लिप ऐड किए जाते हैं, तो मेरे पास ये रखे हुए थे इसलिए मैंने ऐड कर दिया, तो इसको थोड़ा सा इग्नोर मार दीजिएगा। बजीज़ के बारे में बात करते हैं। बजीज़ के हम तो बर्ड्स के बारे में ही बात कर रहे हैं, खाली बजीज़ नहीं, हर चीज़ का जो रेट है वो काफ़ी ऊपर आया हुआ है। मतलब अभी इस वीडियो के बाद जो है जाल के रेट भी आपको मिल जाएंगे उसकी अगली वीडियो में। तो मैं ये बता रहा हूँ कि इस वक्त जो है ना हर बंदा, ज़्यादातर लोग मुझे कॉल करते हैं, मैसेज करते हैं कि यार ये बर्ड्स होगा, वो बर्ड्स होगा। तो बहुत सारी चीज़ें हैं, मेरे पास भी स्टॉक अवेलेबल नहीं है क्योंकि घर पे तो जगह नहीं है मेरे पास। अभी नया स्टॉक आना है, बट वो क्या है कि मौसम की वजह से यार समझ नहीं आ रहा कुछ, नया स्टॉक मैं रिसीव नहीं कर रहा, ठीक है। हालांकि मेरी बात हुई हुई है, पैसे मैंने दिए हुए हैं, लेकिन मैं रिसीव नहीं कर रहा। वो मैं रिसीव तब करूँगा जब मैं प्रॉपर तरीके से मार्च का एंड हो जाए या सर्दी थोड़ी कम हो जाए। अभी आज गर्मी हो रही है लेकिन फ़ायदा नहीं है, कुछ अचानक दो दिन बाद फिर हवाएं चलना शुरू हो जाती हैं। तो मैं थोड़ा सा केयरफुल रह के ही काम करता हूँ बर्ड्स का। बर्ड्स को आप उसी टाइम पे शिफ्ट करें जब उसका मौका हो शिफ्ट करने का, मौसम ठीक हो। वैसे तो खैर इतना बड़ा मसला नहीं है यार, मैंने बीच में बहुत सारे बर्ड लिए भी थे अपने लिए, शिफ्ट किए थे और वो माशाल्लाह सही है, सब कुछ ठीक है। लेकिन क्या है कि जब आप एक नया स्टॉक लेते हैं बेचने के लिए ख़ास करके, तो उसमें आपका पैसा लगा हुआ होता है, तो आपको देखना पड़ता है चीज़ों का। तो माशाल्लाह वो बहुत अच्छा स्टॉक है, देखते हैं वो कब मैं रिसीव करता हूँ, मार्च में करता हूँ या मार्च के बाद करता हूँ। उसमें से कुछ बर्ड्स ऐसे हैं जो मैंने ख़ुद भी लगाने हैं, रेनबो बजीज़ वगैरह वो भी हैं। तो मेरी बात बहुत पहले से हुई हुई थी, बुक हुए हैं माशाल्लाह से।
तो देखते हैं इंशाल्लाह कब मैं उनको रिसीव करता हूँ। और दूसरी बात यह है कि एक और बात आपको बताऊँ कि लोग जो है ना वो बाज़ औक़ात ख़रीदते हुए ना समझ नहीं पाते चीज़ों को। सबसे पहले अपनी गुंजाइश देखा करें, उसके अंदर रह के बर्ड को परचेज़ किया करें। अगर आप इंटरनेट के ऊपर जाएंगे, अगर आप इसको फॉलो करेंगे, किसी भी ट्रेंड को फॉलो करना, करने की कोशिश करेंगे ना आप, तो ट्रेंड की, ट्रेंड समझ लें दौड़ती ट्रेन की तरह होता है, ठीक है। अगर आपने पकड़ ली इसको, अगर ये ट्रेन आपने पकड़ ली, टाइम पे आप चढ़ गए, तो वो तो फिर तो आप मसला नहीं है। लेकिन अल्लाह ना करे ज़रा सा भी अगर आप चूक गए ना तो बहुत गंदा नीचे गिर सकते हैं आप। तो किसी भी ट्रेंड को फॉलो करने से बेहतर ये है कि पहले ये देख लें कि मेरी इनकम कितनी है या मेरा बजट कितना, उसके हिसाब से आप चीज़ों को परचेज़ करें। मार्केट चाहे जितनी भी उठी हुई हो या जितनी भी गिरी हुई हो, आप सबसे पहले इंसान को चाहिए कि अपना जो, अपनी जो गुंजाइश है, अपने हालात हैं, उनके हिसाब से काम करें। कोई किसी भी एक बर्ड को टारगेट ना करें आप लोग। और बजीज़ की जो ख़रीदो फ़रोख्त है ना, इसमें इतनी तेज़ी दिखने में आ रही है, वही मुझे वो वाला टाइम याद आ रहा है 2012 और 2013 वाला टाइम याद आ रहा है कि जितनी तेज़ी थी ना बजीज़ के अंदर 2010 में, 2012 में, बहुत तेज़ी से बिकता था बजरी। यानी कि बजरी जो है ना लोग ढूंढते थे, यानी अगर किसी के ऊपर रेड आई रखे हुए हैं तो लोग टूट पड़ते थे उसके ऊपर कि मुझे दे दो, पैसे ले लो, ये ले लो। तो वही 2010 और 2012 वाली सिचुएशन दोबारा आई है। और याद रखें भाई, मैंने आपको पहले भी कहा था ना, किसी बर्ड में कोई स्कोप नहीं होता हमेशा, ये बात याद रखें। हम जब भी आपको कोई चीज़ चाहिए होगी ना, वो इन डिमांड बन जाएगी। आपको अभी अगर आपका बजरी का दिल कर रहा है ख़रीदने का, तो बजरी का ट्रेंड शुरू हो जाएगा। अगर आप अपने बच्चे निकाल निकाल के बॉक्स से फेसबुक पे तस्वीरें डालेंगे या दिखाएंगे लोगों को, दोस्तों को, उनका भी दिल करेगा लेने का। इसको कहते हैं डिमांड क्रिएट करना। जब आप शो ऑफ करते हैं ना बर्ड्स लेने के बाद, जब आप दिखाते हैं ये देखो मैंने क्या लिया है, मेरे पास तो छः बच्चे निकले इस दफ़ा इस क्लच में, तो अगर आप बजीज़ के दिखाएंगे तो लोग देखेंगे। कई लोग होते हैं नया शौक चढ़ जाता है। इसी तरह लोग जो है ना ट्रेंड को फॉलो करते हैं। अगर आप मिसाल के तौर पे कुछ लोगों ने ओपलाइन लिए तो उन्होंने उसको इतना दिखाया, इतना दिखाया, बाकी लोगों ने बोला पता नहीं क्या चीज़ है ये, हमें भी अब चाहिए। तो इस तरह ट्रेंड बन, बनते हैं, ठीक है। बर्ड की अपनी कोई खासियत नहीं होती कि वो, यानी कि बर्ड, हर बर्ड खूबसूरत होता है। कौन सा ऐसा बर्ड है जो दिखने में प्यारा नहीं होगा? अगर आप होगोरोमो को देख लें, ओपलाइन को, ओपलाइन लव बर्ड देख लें, या आप कॉमन लोटिनो भी देख लें, इतना खूबसूरत होता है। तो मकसद ये है कि हर बर्ड ही प्यारा होता है। तो डिमांड कैसे बन सकती है किसी एक बर्ड की? डिमांड डिमांड नहीं बनती, डिमांड आपकी बनती है, आपका मूड पे डिपेंड करता है। जो चीज़ जब चाहिए होती है उसका ट्रेंड शुरू हो जाता है, याद रखें, क्योंकि जो चीज़ आप ख़रीदेंगे, जिस चीज़ के बारे में बात करेंगे, वो ऑटोमेटिकली पॉपुलर हो जाएगी ना, उसको उसको बेसिकली फेम मिलेगा उस चीज़ को। अब जैसे मैं आज इसकी होगोरोमो की मैं वीडियो बना बना रहा हूँ, आपको बता रहा हूँ मैं, तो क्या है कि जब ये वीडियो आप देखेंगे तो आपके दिल में भी कहीं ना कहीं नए लोग भी जुड़ेंगे इस चीज़ में, अरे यार इतनी खूबसूरत है ये, तो बहुत प्यारी लग रही है, तो ये हमें भी लेनी चाहिए। तो बहुत सारे लोग जो हैं देख देख के जो चीज़ें आप देखते हैं ना, वो चीज़ें आपके सर पे चढ़ जाती हैं। इसी तरह लव बर्ड भी लोगों ने इतने शो ऑफ किए फेसबुक के ऊपर, तस्वीरें ये वो करते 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 लोगों के दिमाग में उतार दिए। कई लोग ऐसे थे जो अपने पुराने सेटअप ख़त्म कर दिए, फिंचें बेच दी सारी, हालांकि चलते हुए सेटअप कमा के दे रहे हैं लोगों को। बजरी के सेटअप बड़े बड़े जो कमा के दे रहे थे, ऑलरेडी महाना इनकम दे रहे थे, लोगों ने ख़त्म कर दिए, जाके कोई एक चीज़ ख़रीद ली।
तो नई चीज़ ख़रीदने का कोई मसला नहीं है, ख़रीदा करें आप लोग, अच्छी बात है, लेकिन पुरानी चीज़ों को भी रखा करें, ठीक है ना। मैंने हमेशा आपको ये बात मैं क्यों कहता हूँ, ये आपको आने वाले वक्तों में पता चलेगी कि सेटअप वैरायटी में होता है, हर बर्ड रखें बीस बीस पेयर, अगर बहुत बड़ा सेटअप है तो बीस बीस पेयर तमाम बर्ड्स के रख लें, अच्छा रहता है आपके पास, एक रौनक लगी रहती है। दूसरा ये कि हर सीज़न में कोई ना कोई परिंदा ब्रीड कर ही रहा होता है। बहुत सारे बर्ड्स ऐसे सर्दियों में करते हैं, बहुत सारे गर्मियों में करते हैं, बहुत सारे नॉर्मल सीज़न में करते हैं। आई होप कि मेरी वीडियोस आपको अच्छी लगती होंगी। अगर आपको अच्छी लगती हैं तो लाइक कर दिया करें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। मेरे लिए दुआ कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।